आप सभी का सवागत है यूट्यब चैनल पे और आज इस वीडियो में हम लोग बात कने जा रहे हैं आपका मॉप-प राउंड का अब जिन विद्यार्थियों को कॉलेज नहीं अलौट हुआ सेकंड राउंड में भी उन लोगों को कैसे अपना थर्ड राउंड के लिए यानि मॉप-प राउंड यानि जो भी बचे वे सीट्स है और यह कब होता है यह हम लोग फूरा इस वीडियो में डिटेल से डिसकस करेंगे तो वीडियो को एंड तक देखिएगा आप लोग को पता है कि आप लोग का यहां पर देख सकते हो सेकंड राउंड का रिजल्ट आ चुका है पी एम और पीम हम दोनों का अब जिनको खॉलेज अलॉट नहीं हुआ यानि लिखा हुआ वहाँ पर कि इस च्वाइस फिल्ड आपने किया उसमें आपको नहीं मिला त बहुत सारी बच्चे जब छोड़ देते हैं नहीं लेते हैं अडमिशन करवाते हैं कौंस्लिंग के बाद तो वह सारी बच्चेयाफा प 이용 Cake में जाती है तो यह आपका जब हो जाएगा यानि आपका जब हैडिमिशन हो जाएगा तभ आपका जोभी शिटस बचेगी तो लगबल लब एडमिशन्स के बाद 15-25 दिन बाद ही आता है एक महीना भी लग जाता है तो एक महीना लग जाएगा आपको अगर मौपाप्राउंट आने वाला रहेगा तब ठीक है तो मौपाप्राउंट आप जैसे देख सकते हो कि पी यह पॉल्टेक्निक वालों का होता है तो सीट मैट्रिक्स उसका अलग से निकलता है ठीक है तो सीट मैट्रिक्स का जो भी बच जाता है सीट हर कॉलिज के साथ कौन सा केटिगरी का सीट बच गया है कौन सा बच्चा नहीं लिया है देख सकते हैं बहुत मात्रा में पॉल्टेक्निक में आपको यह सीट बच बच सबसे अच्छी बात है कि किसी चीज़ कि यहां पर गैरंटी नहीं होगा तो हो भी सकता है इसलिए हम लोग भी कभी कभी आपका प्रेडिक्शनस फेल हो जाते हैं क्योंकि तब देखे तीन साल से तो हो नहीं रहा है तो आप लोग तयारी अपना करते रहिए नेक्स्ट येर के लिए क्योंकि 90% चांसे मेरे तरफ से है कि नहीं ही होगा क्योंकि लास्ट तो-तीन साल से मौपप नहीं हुआ है अब आप लोग क्या करो अपनी त्यारी को अच्छे से करो और क्लोजिंग और ओपनिंग रैंक इस साल का आपका एडमिशन्स के पाद यानि एक्सेडेट महीना बाद ही आएगा कि कौट अफ क्या गया तो कौट अप प्रो पर आपको एक्सेडेट म प्रोच करना चाहते हैं तो आप हमारे प्रेट कोर्स से भी जूर सकते हैं सो आप लोग हमारे डिटेल्स देख सकते हैं विकास सरौन के टीम द्वारा यानि हमारे द्वारा आपको पूरा अच्छे तरीके से कराया जाएगा फूल कोर्स आपका ऐसे फिस्तो 5.99 हो रखिए लेकिन 499 जो भी है वीडियो देखे हैं उनके लिए पिशेब भीडियो देखें उनके लिए पिशेब भीडियो देखें